दोस्तों, इस करंट अफेयर्स वीडियो में कई इंपॉर्टेंट टॉपिक है। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स आया है, उसके बारे में जानेंगे। जी सेवन समिट होने वाली है, उसके लिए इंडिया को इनवाइट किया गया है। पृथ्वी के बगल में जो ग्रह है वहाँ पर सक्रिय ज्वालामुखी मिला है और भी कई टॉपिक हैं इंपॉर्टेंट, सब पर चर्चा करेंगे दोस्तों। तो शुरू करते हैं बिना देर के और पहला question, world happiness index 2023, उसके अनुसार दुनिया का सबसे खुशहाल देश कौन सा है जहाँ पर सबसे ज़्यादा हैप्पीनेस है? आंसर होगा फिनलैंड। ठीक है, ये रिपोर्ट जारी की गई है यूनाइटेड नेशंस के द्वारा। यूनाइटेड नेशंस के किसने? तो उसका एक हिस्सा है सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क, तो उसी के द्वारा ये जारी किया गया। ओके, ये रिपोर्ट है। इंडिया की भी क्या स्थिति है सब जानेंगे और कैसे ये रिपोर्ट बनी है उसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि टॉप टेन कंट्री कौन कौन से हैं। तो नंबर वन है फिनलैंड, सेकंड पर है डेनमार्क, थर्ड पे आइसलैंड है, फोर्थ पे है इसराइल, फिफ्थ पे नीदरलैंड है, सिक्स्थ पे स्वीडन है, सेवेंथ पे नॉर्वे दिख रहे हैं आप, एट्थ पर स्विट्जरलैंड, नाइन्थ पे लग्जमबर्ग और टेंथ पे है न्यूजीलैंड। तो ये टॉप टेन कंट्री हैं जहां पर सबसे ज़्यादा खुशहाली है। और इसका पैमाना कैसे कैसे मापा जाता है कि सबसे ज़्यादा खुशहाली है? तो उसके कुछ इंडिकेटर्स हैं, उसको देखा जाता है। जैसे जीडीपी, जो पर कैपिटा जीडीपी है वो क्या है उस देश की, सामाजिक सहयोग कैसा है वहाँ पर एक दूसरे के प्रति, स्वस्थ जीवन की संभावनाएं कितनी हैं, व्यक्तिगत स्वतंत्रता कितनी है, उदारता कितनी है, दूसरों की सहायता कितने कर रहे हैं आप, भ्रष्टाचार क्या क्या परसेप्शन है वहाँ पर। तो इन सब के आधार पर ये रिपोर्ट तैयार की जाती है। ठीक है, इंपॉर्टेंट बात है। और फिनलैंड लगातार छठे साल, छठी बार दुनिया का सबसे खुशहाल देश माना गया है। ओके, अब देख लेते हैं कि सबसे जो विकसित देश हैं उन सब की क्या स्थिति है। तो अमेरिका की स्थिति फिफ्टींथ है यानी रैंकिंग, जर्मनी की सिक्सटीन्थ है, यूनाइटेड किंगडम की नाइनटीन्थ है, फ्रांस का ट्वेंटी फर्स्ट और जापान का फोर्टी सेवन है। अब आगे बढ़ते हैं, इंडिया पर भी बात करते हैं। अगला क्वेश्चन होगा, संयुक्त राष्ट्र के द्वारा जारी World Happyness Index 2023 में भारत की रैंकिंग बताएं, क्या है इंडिया की रैंकिंग? आंसर होगा इसका 126। क्या होगा? 126। न्यूज़ दिखा दूं, हिंदुस्तान टाइम्स का न्यूज़ है और India this year was placed at 126 rank. Okay, हालांकि इसको लेकर आपको कंफ्यूजन हो सकता है क्योंकि कई सारे मीडिया जो न्यूज़पेपर्स हैं उन सब ने 125 का है यानी 125 रैंक का है। जैसे कि इंडियन एक्सप्रेस ने 125 रैंक का है आउट ऑफ 136।
लेकिन इस रिपोर्ट में जब अंदर जाते हैं तो वन थर्टी सेवेंथ है कौन सा देश, वो है अफगानिस्तान। ओके, तो अब ये टोटल कह रहा है 136, लेकिन ऐसा है नहीं। तो इसको ओरिजिनल रिपोर्ट में देखते हैं कि जो ओरिजिनल World Happyness Index की रिपोर्ट है वो क्या है। तो ये पूरा देख रहे हैं आप वेबसाइट में, और इसकी इंडेक्स पे चलते हैं और ऊपर करते हैं। ये रहा इंडेक्स, यहाँ से शुरू होता है। और इसके जब हम नीचे चलेंगे, टोटल जब रैंकिंग देखेंगे कितने देशों का है, तो 137 देशों का है और इंडिया का स्थान यहाँ पर 126 दिख रहा है आपको। ठीक है, तो हो सकता है कंफ्यूजन होगा आपको भी कि 125 रैंक है या 126 रैंक है, लेकिन जब हमने इस रिपोर्ट को देखा, ओरिजिनल जो रिपोर्ट है उसमें 126 रैंक है इंडिया का। अब ये रैंक जो बताता है कि भारत दुनिया में कम खुशहाल देश है, यहाँ पर खुशहाली उतनी अच्छी नहीं है। और इंडिया जो है अपने पड़ोसी देश नेपाल, चीन, बांग्लादेश जैसे जो पड़ोसी देश हैं उससे पीछे, ओके, और लिस्ट में सबसे ख़राब स्थान है अफगानिस्तान का 137। तो अब पड़ोसी देशों का भी देख लेते हैं किस किस की स्थिति कैसी है। तो चाइना का स्थान है 64 रैंकिंग में, नेपाल का 78 है, बांग्लादेश का 102 है, पाकिस्तान का 108 है। पाकिस्तान का पता नहीं कैसे इतना इंडिया से बेहतर दिख रहा है। म्यांमार का 72 है और अफगानिस्तान का 137 है। ठीक है, और इंडिया का क्या हम बताएंगे, 126 रैंक बताएंगे हम। ठीक है, इस पर कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन जो मैंने आपको ओरिजिनल रिपोर्ट बताई है, और वैसे मैं जो World Happyness Index है उसका ओरिजिनल रिपोर्ट के भाई लिंक दे दूंगा, जो पीडीएफ है उसमें। ठीक है, तो वहाँ भी आप देख लेना, इस चीज़ को कंफर्म कर लेना, कोई कंफ्यूजन ना होने पाए। वैसे डेली का जो पीडीएफ है वो फ्री होता है, और अब हम लोगों ने डेली का पीडीएफ इंग्लिश और हिंदी दोनों वर्जन में देना शुरू कर दिया है। और जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है उनके लिए वीकली, मंथली, क्वार्टरली ये भी आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों वर्जन में मिला करेगा, लेकिन वो नेक्स्ट मंथ से। ठीक है, तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। ये रहा, किस देश के प्रधानमंत्री मार्च 2023 को दिल्ली पहुंचे और जी सेवन समिट में, जी सेवन 2023 उस समिट के लिए भारत को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया? क्या होगा आंसर इसका? आंसर जापान। जापान में होने वाला है ये समिट, और न्यूज़ देख रहे हैं आप, ये India invited for G seven summit in Japan.
जापान के प्राइम मिनिस्टर कौन है? फूमियो किशिदा। वो दो दिन के भारत दौरे पर पहुंचे हैं। 20 मार्च को इंडिया यानी दिल्ली पहुंचे वो, और उन्होंने मुलाकात की भारतीय प्रधानमंत्री से, और उन्होंने कहा कि मैंने आज प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को हिरोशिमा में होने वाले जी सेवन समिट के लिए न्योता दिया और उन्होंने स्वीकार भी कर लिया। तो जी सेवन समिट 2023 ये कहाँ पर होने वाली है? हिरोशिमा में होने वाली है। ओके, तो जापान जो है वो 2023 में जी सेवन का अध्यक्ष है और इंडिया जी ट्वेंटी का अध्यक्ष है। ठीक है, तो ऐसे में दोनों देशों के जो नेता हैं वो जो मुद्दे हैं बहुत सारे कॉमन, उन पर बातचीत कर रहे हैं। तो जापानी प्रधानमंत्री की जो यात्रा हुई है उसे जी ट्वेंटी और जी सेवन के बीच में सहयोग लेने का एक बेहतर मौका देखने को मिल रहा है। तो इस बार की जो समिट है वो कहाँ पर हो रही है? हिरोशिमा में। एक और मैप में भी देख लेते हैं। ठीक है, तो ये रहा प्यारा भारत, यहाँ पर देख रहे हैं आप, और जापान कहाँ पर है? तो जापान है इस तरफ, ये वाला जो हिस्सा देख रहे हैं आप यहाँ पर, ये रहा जापान। ठीक है, और यहीं पर हिरोशिमा, हिरोशिमा क्यों मैं इस पर पॉइंट आउट कर रहा हूँ ज़्यादा, क्योंकि इसी जगह पर सेकेंड वर्ल्ड वार में अमेरिका ने एटम बम गिराया था। उसका नाम क्या था? लिटिल बॉय। कब गिराया था? सिक्स अगस्त 1945 को। कहाँ पर है? हिरोशिमा। और नज़दीक से चलते हैं, इसको देखते हैं। आ, ये रहा। तो हिरोशिमा जो है ना, ये जापान में, जापान में इस जगह पर है, यहाँ पर। और एक शहर है नागासाकी भी, वहाँ भी परमाणु बम गिराया गया था, और वो है नागासाकी इस जगह पर। ठीक है, हिरोशिमा पर कब बम गिराया गया था? 6 अगस्त 1945 को। लिटिल बॉय नाम का बम था, परमाणु बम था, और इसके तीन दिन बाद अमेरिका ने नागासाकी शहर पर फैटमैन नाम का एटॉमिक बम गिराया था। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे कि हिरोशिमा और नागासाकी वहाँ तो बहुत तबाही हुई थी, अब क्या हालात हैं, क्या बहुत बेहतर, मतलब सब कुछ ठीक हो चुका है क्या? जो इतनी बड़ी समिट होने जा रही है और दुनिया के साथ जो सबसे अमीर देश हैं उनके राष्ट्राध्यक्ष वहाँ पर पहुँचने वाले हैं। तो हाँ, हिरोशिमा और नागासाकी में रेडिएशन का स्तर अब बहुत कम हो गया है और इसका जो मानव शरीर पर प्रभाव है वो अभी कुछ पड़ने वाला नहीं है जो दिख रहा है। ठीक है, तो इसलिए वहाँ पर समिट की गई है। ओके, और अभी तो नागासाकी और हिरोशिमा दोनों जो सिटी है वो काफ़ी डेवलप सिटी के रूप में भी देखने को मिल रहा है। तो जी सेवन समिट, उसका जो लोगो है वो ये है।
ओके, और जी सेवन के मेंबर कंट्री के कौन कौन से हैं? Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom और यूएसए। ये दुनिया की सबसे उन्नत जो अर्थव्यवस्था है वो सब ये रहे, ठीक है, उनका समूह है ये। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टिंग है और इंपॉर्टेंट भी। उससे पहले आपको बता दूं कि अगर आपने मेंबरशिप नहीं लिया है Sarkari Job News के ऐप का तो आप ले सकते हैं। और इसके जरिए क्या-क्या मिलता है, पीडीएफ मिलता है Current Affairs का, वीकली, मंथली, क्वार्टरली, ईयरली, वो भी पीडीएफ कई तरह के होते हैं। अब अगले मंथ से जिन लोगों ने मेंबरशिप लिया हुआ है तो वो इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में पीडीएफ प्राप्त कर सकेंगे। और पीडीएफ वन लाइन भी होता है, एमसीक्यू होता है और एमसीक्यू विद डिटेल नोट्स के साथ होता है, जैसे मैं आपको बताता हूँ ताकि क्लियर हो सके, सब कुछ समझ में आए। और मेंबरशिप में साथ में है मॉक टेस्ट एवरी संडे को और एवरी मंथ Current Affairs का, और टेस्ट सीरीज है तमाम तरह के एग्जामिनेशन के लिए, चाहे यूपीएससी हो, बीपीएससी हो, यूपीपीएससी हो, एसएससी हो और भी तमाम एग्जामिनेशन। और इसके अलावा बुक्स पर छूट भी मिलती है। तो ये नंबर भी है हेल्पलाइन का, अगर कोई दिक्कत हो तो वहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं। वन ईयर का मेंबरशिप है, बहुत ही मामूली सी रकम है, छूट भी चल रही है फिफ्टी परसेंट। तो क्वेश्चन होगा अगला, पृथ्वी के किस पड़ोसी ग्रह यानी प्लेनेट पर वैज्ञानिकों को पहली बार सक्रिय ज्वालामुखी मिला है? महत्वपूर्ण बात यह है कि अब तक तमाम ग्रहों पर, बहुत सारे ग्रहों पर, हालांकि जो आठ हैं उनमें से कई ग्रहों पर और उसके चंद्रमाओं पर ज्वालामुखी के निशान मिलते रहे, लेकिन सक्रिय ज्वालामुखी यहाँ देखने को मिल रहा है। कौन सा है? तो है शुक्र, वीनस। ओके, वीनस पर यह मिला है। ओके, अगर हम कहेंगे कि और किसी ग्रह पर क्या ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी है क्या, तो वीनस के अलावा, मतलब पृथ्वी है, वीनस है, उसके अलावा और कहीं तो देखने को नहीं मिले, लेकिन बृहस्पति का जो चंद्रमा है आईओ, तो उस पर सक्रिय ज्वालामुखी जरूर देखने को मिला है। दशकों से वैज्ञानिक यही मानते रहे हैं कि ये जियोलॉजिकली डेड है जो ज्वालामुखी है वो, लेकिन अब जो पता चला है वैज्ञानिकों को वो ये है, सबूत मिल गए हैं कि ज्वालामुखी जो है अभी भी सक्रिय है। हालांकि तीन साल पहले 2020 में वैज्ञानिकों को कुछ संकेत मिला था, लेकिन उस समय ठोस प्रमाण नहीं थे, लेकिन अब प्रमाण भी मिल गया है और एक ये कंप्यूटर के जरिए ये डिज़ाइन भी तैयार किया है वैज्ञानिकों ने कि वहाँ का जो ज्वालामुखी है वो किस तरीके का है और किस तरह से विस्तार ले रहा है, कैसे विस्तार ले रहा है ये भी बताते हैं आपको। तो वीनस के बारे में जानते हैं और इसके लिए हम लोग एक बार देख लेते हैं ग्राफिक्स के जरिए कि जो सोलर सिस्टम है वहाँ वीनस है कहाँ पर। तो ये सोलर सिस्टम देख रहे हैं आप, ठीक है, और उसमें जो देख रहे हैं तो यहाँ अर्थ है, इधर मार्स, वीनस, मरकरी। तो अर्थ का सबसे जो नज़दीकी ग्रह है वो है वीनस यानी बुध, और इसे पृथ्वी का जुड़वा यानी अर्थ ट्विन भी कहा जाता है, माना जाता है। और शुक्र का जो रेडियस है वो पृथ्वी से कुछ ही कम है। जैसे अगर हम बात करेंगे तो अर्थ का जो रेडियस है वो 6371.1 किलोमीटर है, जबकि वीनस का रेडियस 6051.8 इतना है रेडियस। तो दोनों में कुछ समानताएं हैं और इसलिए कहा जाता है ट्विन प्लेनेट इसको। और शुक्र ग्रह पर एक साल कितना होता है पृथ्वी के बराबर, अगर हम बात करेंगे तो पृथ्वी के दिन के हिसाब से तो 225 दिनों में वो एक वर्ष हो जाता है शुक्र ग्रह पर। और वीनस के अंदर के अगर चीज़ों को देखना चाहेंगे हम तो किस तरह का है अंदर का जो हिस्सा है वो इस तरह का देख रहे हैं आप। एक इनर कोर है, फिर आउटर कोर है, सॉलिड रॉक है और क्रस्ट है ऊपर का हिस्सा। तो इसी से ये ज्वालामुखी जो है ना ऐसे निकल कर इसके लावा और आगे ये फैल रहा है, बढ़ रहा है, ठीक है। और देखिए पिछले तीन दशकों से वैज्ञानिक ये मान रहे थे कि शुक्र ग्रह पर जो भूगर्भीय रूप से वहाँ जो ज्वालामुखी है वो मृत है, यानी जियोलॉजिकली वो डेड है। लेकिन नए रिसर्च में ये बात सामने आया है और वैज्ञानिकों को पता चला है कि ग्रह का जो उसके सतह पर एक ज्वालामुखी है वो अभी भी सक्रिय है। तो कैसे ये पता चला, क्या बदलाव हुआ? तो नासा का ये कहना है कि रिसर्चर्स ने ज्वालामुखी के ऊपर के हिस्से का जो आकार है उसको बदलता हुआ पाया और पिछले आठ महीने में इसका आकार बहुत तेज़ी से बदला है। आठ महीने पहले इस ज्वालामुखी का जो वोल्केनो का दायरा था वो 2.6 किलोमीटर था, लेकिन अब जो देखा गया आठ महीने बाद वो 3.9 किलोमीटर का दायरा हो गया है। मतलब कि ये जो इसका वेंट है वहाँ से जो लावा है, प्रवाह है, वो निकलने का संकेत लगातार मिल रहा है और चीज़ें देखने को मिल रही हैं। तो वैज्ञानिकों ने फिर कंप्यूटर पर उस ज्वालामुखी का पूरा मॉडल बनाया और अगर हम बात करेंगे कि वहाँ ज्वालामुखी मिल भी गया तो क्या हो गया, सवाल हो सकता है। देखिए दरअसल दरअसल मामला यह है कि ज्वालामुखी एक ग्रह के आंतरिक स्थिति के बारे में बता सकता है, उसकी अंदर की स्थिति कैसी है और वो किस तरह से काम करता है उसके बारे में बहुत सारी बातें जान सकते हैं। वैज्ञानिकों को न केवल वीनस यानी शुक्र ग्रह के, बल्कि दूसरे भी ग्रह जो हैं उसकी भी भौगोलिक स्थितियों को समझने में एक बेहतर तरीका समझ में आएगा। ठीक है, क्योंकि आने वाले समय में बहुत तेज़ी से वीनस को लेकर कि जैसे यूरोपियन एजेंसी हो गया, नासा हो गया और भी कई सारे जो देश हैं वो वहाँ मिशन भेजने वाले हैं। ठीक है, और ये जो रिसर्च है ना वो उसके बारे में पूरा डिटेल साइंस जर्नल जो है उसमें पब्लिश हुआ है। ओके, इंपॉर्टेंट बात ये रही। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय खुशी दिवस यानी इंटरनेशनल हैप्पीनेस डे कब मनाया जाता है? आंसर होगा 20 मार्च को। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र ने इस दिवस को घोषित किया हुआ और 20 मार्च को ही जो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट है 2023 वो जारी हुई है। और इस बार की थीम क्या है? Be mindful, be grateful, be kind. ये है थीम। आगाह रहो, आभारी होना रहो और दयालु रहो, ये है थीम। अगला क्वेश्चन, विश्व कविता दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड पोएट्री डे। आंसर होगा 21 मार्च को, आज ही के दिन। ये यूनेस्को ने ये घोषित किया हुआ है 1999 में जो तीसवां अधिवेशन था यूनेस्को का, उसी दौरान इसकी घोषणा की गई थी। उद्देश्य ये है कि कवियों और कविताओं के बारे में जागरूकता फैलाना। अगला क्वेश्चन, विश्व डाउन सिंड्रोम दिवस कब मनाया जाता है? आंसर होगा 21 मार्च को मनाया जाता है। ठीक है, संयुक्त राष्ट्र ने ये घोषित किया हुआ है ये दिवस। डाउन सिंड्रोम और उसकी थीम क्या है? With us not for us, हमारे साथ हमारे लिए नहीं। ठीक है, ये जो डाउन सिंड्रोम है वो एक जेनेटिक जेनेटिक डिसऑर्डर है, यानी अनुवांशिक विकार है और इससे विकासात्मक विकलांगता होती है, यानी डेवलपमेंटल डिसेबिलिटी की वो वजह बनता है और बच्चे में जो बच्चा है उसकी काफ़ी स्थिति ठीक नहीं होती है, मेंटली भी वो तो उसके आईक्यू कम होता है। हालांकि अब बहुत सारे तरीके हैं जिससे ये पहले ही पता चल जाए कि क्या जो होने वाला बच्चा है वो डाउन सिंड्रोम उसमें है या नहीं है। तो ये जागरूकता के लिए है, उसके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए दिवस आयोजित किया जाता है। अगला क्वेश्चन, भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन यानी बीपीसीएल, उसके नए चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर यानी सीएमडी कौन बने हैं, किसे बनाया गया है केंद्र सरकार की ओर से? आंसर होगा जी कृष्ण कुमार। क्या नाम है? जी कृष्ण कुमार। आपको पता होगा कि बीपीसीएल एक महारत्न कंपनी है और अब नए सीएमडी हो गए हैं जी कृष्ण कुमार। वो इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर हैं और किसकी जगह ली है उन्होंने? तो अरुण कुमार सिंह की जगह ली है। ठीक है, तो जी कृष्ण कुमार फोटोग्राफ आप देख रहे हैं। तो बीपीसीएल जो है ना वो उसका काफ़ी पहले नाम बर्मा शेल कंपनी हुआ करता था और इंडियन गवर्नमेंट ने 1976 में इसे खरीदा था बर्मा शेल कंपनी के नाम से। फिर बाद में 1977 में इसका नाम बदल दिया गया और भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड कर दिया गया था। मुख्यालय मुंबई में है। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी सीसीआई का नया चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर, यहाँ भी कहेंगे हम सीएमडी, तो उसे किसे बनाया? आंसर होगा ललित कुमार गुप्ता। ठीक है, क्या नाम है? ललित कुमार गुप्ता। तो कैबिनेट की जो नियुक्ति समिति है उसने ये फैसला किया है प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में। तो सीसीआई जो है वो टेक्सटाइल मिनिस्ट्री के अधीन एक सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी है और हिंदी में इसको भारतीय कपास निगम कहेंगे। मुख्यालय मुंबई में है और स्थापना हुई थी 1970 में, 1970 में। अगला क्वेश्चन लेते हैं, वैश्विक बाजरा सम्मेलन 2023 का आयोजन, यानी इंग्लिश में कहेंगे इसे ग्लोबल मिलेट्स कॉन्फ्रेंस, किस शहर में हुआ जिसका उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने किया है? कहाँ पर हुआ आयोजन? आंसर होगा दिल्ली में। ठीक है, न्यू दिल्ली कहेंगे इसे। तो 18 मार्च को यह आयोजन हुआ है और समिट का नाम क्या था? Global millets Shri Anna conference. Okay, तो आपको पता होगा कि संयुक्त राष्ट्र महासभा ने यानी यूएनजीए ने वर्ष 2023 को, इस साल को अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया हुआ है और उसी के आधार पर ये ग्लोबल कॉन्फ्रेंस आयोजित की गई है। ओके, और इस सम्मेलन में कई देशों के एग्रीकल्चर मिनिस्टर, अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक, पोषण विशेषज्ञ, हेल्थ एक्सपर्ट, स्टार्टअप लीडर्स, उन सब ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस देश के खिलाड़ी टिम पेन ने क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है? आंसर होगा ऑस्ट्रेलिया। ठीक है, ऑस्ट्रेलियाई टेस्ट क्रिकेट टीम जो है उसके पूर्व कप्तान है, तो उन्होंने संन्यास ले लिया मार्च 2023 में और फोटोग्राफ ये रहा। तो दोस्तों ये था इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स। कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं आप, और इसका पीडीएफ देखना जरूर, इंग्लिश और हिंदी दोनों में अवेलेबल है, डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका दिया हुआ है। ठीक है, और उम्मीद है आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और बेल आइकन दबा लिया होगा। अब मिलते हैं कल मॉर्निंग को सुबह सात बजे।